नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. दोस्तों, एक सवाल आपसे पूछ रहा हूं और बिल्कुल सही सही जवाब दीजिएगा। अगर आपको चॉइस दिया जाए कि आपका जीरो बैलेंस वाला अकाउंट खुलेगा, कोई मिनिमम बैलेंस नहीं है, तो आप कौन से बैंक में अपना पैसा रखेंगे? सरकारी बैंक में रखेंगे या प्राइवेट बैंक में रखेंगे? सच बोलिए, प्राइवेट बैंक में ना, क्योंकि वहाँ सब कुछ बिल्कुल साफ सुथरा होता है, एसी शेसी लगा होता है, कोई पान की पीक नहीं होती, सारे कर्मचारी टाई शाई लगाकर बैठे होते हैं, लगता है कि कहीं बहुत अच्छे जगह में हम लोग आ गए हैं। और एक और कारण है जिसके चलते आप प्राइवेट बैंक में पैसा डालना पसंद करेंगे। पिछले तीस सालों से पूरे देश में सरकार, अर्थशास्त्री और मीडिया ने ये बात फैलाया हुआ है कि प्राइवेट मतलब अच्छा और सरकारी मतलब बेकार। लेकिन अब जब एक बड़ा प्राइवेट बैंक YES Bank डूबने के कगार पर है तो सरकारी बैंक ही आ रहे हैं उसे बचाने के लिए। आज के इस एपिसोड में हम इसी चीज का हिसाब लगाएंगे कि YES Bank No Bank कैसे बन गया। सबसे पहले यह समझना जरूरी है कि किसी भी बैंक का बिजनेस होता क्या है। जब हम लोग बैंक में अपना पैसा जमा करते हैं तो हम एक तरीके से बैंक को अपना पैसा उधार दे रहे हैं। बैंक हमसे उधार पर हमारा बचाया हुआ पैसा ले रही है और उस पर हमें ब्याज दे रही है। अब उसी उधार पे लिए गए पैसे के आधार पर, यानी हमारे डिपॉजिट के आधार पर बैंक लोन देती है। Personal loan, car loan, housing loan और सबसे बड़ा जो होता है वो है कंपनियों को लोन। और इन लोन पर बैंक ब्याज लेती है। बैंक के लिए एक तरफ हमारे डिपॉजिट पर ब्याज देने का खर्च है जो हमें मिल रहा है, और दूसरी तरफ कंपनियों से और जिन लोगों ने पर्सनल लोन लिया हुआ है, हाउसिंग लोन वगैरह, उनसे बैंक ब्याज से आमदनी करती है। जाहिर है बैंक लोन पर जितना ब्याज कमाती है उससे कम ब्याज हम लोगों को डिपॉजिट पर देती है। और इन दोनों में जो फर्क है यही है बैंक का मुनाफा यानी प्रॉफिट। इसका मतलब यही हुआ, जितना ज़्यादा एक बैंक लोन दे पाएगी उतना ही बड़ा बैंक का कारोबार होगा। इसीलिए 2005 से लेकर 2015 तक बैंकों ने अंधाधुंध लोन दिया और आज भी देते आ रहे हैं। हम लोगों को तो फ़ोन आते ही रहते हैं ना कि हेलो सर, आपका पाँच लाख का लोन बिना किसी कागज़ के प्री अप्रूव हो गया है, क्या आप लोन लेना चाहेंगे? और आप नॉट इंटरेस्टेड बोलकर फ़ोन पटक देते हैं। एक टाइम ऐसा भी था जब बैंक के मैनेजर कॉर्पोरेट के पीछे भागते थे प्रोजेक्ट लोन देने के लिए, क्या आप लोन ले लीजिए सर, बहुत अच्छे टर्म्स होंगे। और कॉर्पोरेट का क्या, अगर प्रोजेक्ट चल गया तो लोन वापस कर देंगे, अगर फेल हुआ तो वापस कौन दे रहा है। 2013 से जो भी जानकार Banking Sector को फॉलो कर रहे हैं वो जानते थे कि भारत में पावर, स्टील और रियल एस्टेट सेक्टर बहुत मुसीबत में है और इन्होंने बैंकों से जो लोन लिया है वो वापस नहीं कर पाएंगे। सभी बैंक के मैनेजमेंट भी ये बात जानते थे, लेकिन उन्होंने ये बात छुपा कर रखा। अब आपको शायद पता होगा, लेकिन जो लोग नहीं जानते उनको मैं बता देता हूं कि जब भी कोई कंपनी स्टॉक मार्केट में अपना शेयर बेचती है तो उन्हें हर तीन महीने में अपने बिजनेस का पूरा लेखा जोखा पब्लिक को देना पड़ता है और हर साल एक एनुअल रिपोर्ट निकालना पड़ता है जिसमें अपने कारोबार का डिटेल में ब्यौरा देना पड़ता है। जितने भी बैंक स्टॉक मार्केट में अपना शेयर बेचते हैं उनका ये कर्तव्य था कि वो अपने एनुअल रिपोर्ट में अपने बिजनेस का असली हालत पब्लिक को बताए। सभी ने छुपाया। कितने लोन अकाउंट में पैसा वापस नहीं आ रहा है, ये बैंक को ब्याज नहीं मिल रहा है, ये बात सही तरीके से ना बताकर उन्होंने कम करके बताया। और इनमें से सबसे बड़े गुनाहगार हैं YES Bank. 2015 में स्टॉक मार्केट की बड़ी ब्रोकरेज कंपनी यूबीएस ने एक रिपोर्ट लिखा था जिसमें उन्होंने 100 ऐसे कंपनियों का लिस्ट बनाया जिनका बिजनेस लगभग ठप है। अब बैंकों को क्या करना चाहिए था? ऐसी कंपनियों को लोन बंद करना चाहिए था, जांच करना चाहिए था क्या ये कंपनियां पैसे वापस दे पाएंगी या नहीं। वो तो उन्होंने किया नहीं, उल्टा इन कंपनियों को और भी ज़्यादा लोन दिया। और इनमें से सबसे आगे था YES Bank, जिन्होंने ऐसी फंसी हुई कंपनियों को पहले की तुलना में तीन गुना ज़्यादा लोन दिया। 2011-12 से लेकर 2014-15 तक YES Bank ने जितने भी नए लोन दिए उसका 18% ऐसी फटीचर कंपनियों को दिया। इसीलिए यूबीएस ने कहा YES Bank का शेयर बेच दो। ये रिपोर्ट जुलाई 2015 का है। क्या उसके बाद किसी ने YES Bank से सवाल पूछा कि ये हो क्या रहा है? क्या YES Bank ने खुद कहीं बताया कि हमारे बहुत सारे लोन फंसे हुए? जी नहीं, बल्कि अप्रैल 2016 में भी अपने एनुअल रिपोर्ट में YES Bank ने कहा कि उनका टोटल खराब लोन, मतलब जो शायद वापस ना आए, लगभग साढ़े सात सौ करोड़ का है। लेकिन अगले ही साल सच सामने निकल कर आ गया। असल में 2016 में ही खराब लोन की मात्रा साढ़े सात सौ करोड़ नहीं बल्कि 4,926 करोड़ था। कुछ लोग जैसे बैंकिंग विशेषज्ञ हेमेंद्र हजारी बोलने लगे कि देखिए इस स्टॉक से बच कर रही है ये मैनेजमेंट, पारदर्शिता में विश्वास ही नहीं रखती। क्या इससे स्टॉक में कोई फर्क आया? जी नहीं। आप स्टॉक प्राइस देख लीजिए। जुलाई 2015 में जब यूबीएस की रिपोर्ट निकली थी तब YES Bank का शेयर का दाम लगभग एक सौ चौहत्तर रुपये था। मई 2017 में जब हेमेंद्र हजारी ने अपना लेख लिखा उसके बाद भी YES Bank का शेयर चढ़ता गया और अक्टूबर 2017 तक उसका दाम जाकर 317।
रुपए हो गया। सब बातें सामने थी, फिर भी स्टॉक मार्केट के गुणी लोग इस बैंक के शेयर में अपना पैसा डालते रहे और आपका पैसा भी, क्योंकि आप जो देख रहे हैं ये वीडियो उनमें से बहुत ऐसे लोग होंगे जिन्होंने म्यूचुअल फंड में अपना पैसा डाला हुआ है। अगस्त 2018 तक YES Bank का शेयर तीन सौ तिरानवे रुपए का हो गया था। सोचिए, यूबीएस की रिपोर्ट के बाद भी तीन साल में दो गुना से भी ज्यादा YES Bank का शेयर बढ़ गया। इस वक्त YES Bank लगभग खत्म हो चुका है, शेयर का असली मूल्य शून्य है, बिल्कुल जीरो। ऐसे में सरकार पहुंची है प्राइवेट बैंक को बचाने के लिए। एसबीआई और एलआईसी को बताया गया है कि आप बैंक का उनचास प्रतिशत खरीद लो और फिर उसमें पैसा डालो, लेकिन खेल तो खत्म है। अभी बैंक में जिनका अकाउंट है उनको कहा गया है कि अगले एक महीने में आप सिर्फ पचास हज़ार रुपये निकाल सकते हैं, लेकिन जिस दिन दरवाज़ा खुलेगा ऐसे बैंक में कौन अपना पैसा रखना चाहेगा? मतलब डिपॉजिटर जितने भी हैं वो अपना पैसा निकाल कर भाग लेंगे। और मैंने आपको पहले ही बताया था, अगर बैंक के पास डिपॉजिट नहीं होगा तो वो लोन नहीं दे पाएगी और बैंक का कारोबार ही खत्म हो जाएगा। यानी एसबीआई और एलआईसी के हाथ आएगा ठन ठन गोपाल। और इसकी भरपाई कौन करेगा? हम लोग जो टैक्स देते हैं, चाहे इनकम टैक्स हो या जीएसटी, हमारे पैसे से एक प्राइवेट बैंक को बचाया जा रहा है। यानी फायदा हुआ तो कॉर्पोरेट का, नुकसान हुआ तो हमारा। कैसा लगा? आखिर अच्छे दिन आ गए ना।